दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल dearagriculture में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम राजस्थान जीके की जो पार्ट ए के अंदर एफएसओ के अंदर यानी foodsafetyofficer के अंदर पार्ट ए के अंदर राजस्थान जीके आने वाला है, उसमें से हम आज राजस्थान में 1857 की क्रांति वाला टॉपिक हम करने वाले हैं। वैसे तो ये वीडियो राजस्थान में तमाम जो भर्तियाँ होती है जैसे कृषि पर्यवेक्षक, एलडीसी इत्यादि जो राजस्थान गवर्नमेंट की वैकेंसी आती है उनमें इंपॉर्टेंट रहने वाला। मैं वीडियो ये इसलिए बना रहा हूँ जीके का, कई विद्यार्थी इस मेरे को मैसेज कर रहे हैं जो कि अदर स्टेट से हैं, उनके लिए वीडियो बहुत बेनिफिट रहने वाला है। वैसे राजस्थान वालों के लिए भी ये बेनिफिट रहने वाला है क्योंकि हम राजस्थान में जो 1857 की क्रांति है उसकी बिंदुवार चर्चा यहाँ पर करने वाले हैं। देखिएगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, राजस्थान में 1857 की क्रांति की स्थिति हम पढ़ने हैं पढ़ रहे हैं, उससे पहले हम भारत में उस समय क्या स्थिति थी उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। तो राजस्थान में 1857 की क्रांति में भारत में क्या स्थिति रही, तो 1857 की क्रांति की निश्चित दिनांक आपको पूछे तो वो थी 31 मई 1857। क्रांति का प्रतीक चिन्ह आप सभी को पता है, जैसे रोटी पूछे तो वो किसके लिए हो जाएगा, वो सामान्य वर्ग के लिए, और कमल का फूल पूछे तो वो किसके लिए हो जाएगा, उच्च या कुलीन वर्ग के लिए हो जाएगा। मुगल शासक व क्रांति का नेता आपको पूछे, यानी कि उस समय मुगल शासक कौन था या क्रांति का नेता आपसे डायरेक्ट पूछ ले तो बहादुर शाह जफर या बहादुर शाह सेकंड, या क्रांति का राष्ट्रीय नेतृत्व किसने किया, तो क्रांति का जो राष्ट्रीय नेतृत्व है वो किसने किया था मेरे मित्रों, क्रांति का राष्ट्रीय नेतृत्व किया था यहाँ पर बहादुर शाह जफर ने। भारत का गवर्नर जनरल आपको यदि पूछ ले तो भारत का गवर्नर जनरल हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग, और क्रांति के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री हो जाएगा पॉम स्टोन। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि 1857 की क्रांति के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन, इंग्लैंड का प्रधानमंत्री पॉम स्टोन। ब्रिटेन की महारानी कौन, ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया थी, ये आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं, राजस्थान में 1857 की क्रांति में राजस्थान की स्थिति क्या रही, हमने भारत की स्थिति में देखा, अब हम देखेंगे कि राजस्थान में 1857 की जब क्रांति हुई थी उस समय राजस्थान में क्या-क्या स्थिति और कौन-कौन से पद थे। यानी कि राजस्थान का एजीजी उस टाइम कौन हुआ करता था, राजस्थान का एजीजी था पैट्रिक लॉरेंस। मित्रों आपको बता दूं एजीजी के पद का सर्जन 1832 यानी 1832 ईस्वी में governor, governor general Lord William Bentinck के समय हुआ था, ये आपको ध्यान रखना होगा। यानी कि governor general Lord William Bentinck के समय हुआ था, किसका, एजीजी के पद का सर्जन। एजीजी की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है एजेंट टू गवर्नर जनरल, यानी कि राजस्थान का प्रथम एजीजी आपको पूछ ले तो राजस्थान का प्रथम एजीजी हो जाएगा mister Lockett, mister Lockett, Lockett ये ध्यान रखना है। राजस्थान का एजीजी पैट्रिक लॉरेंस था क्रांति के समय 1857 में, जबकि 1832 में जब प्रथम एजीजी बनाया गया था मिस्टर लोकेट को बनाया गया था। 1845 में यानी कि 1845 में एजीजी का ग्रीष्मकालीन केंद्र बदलकर कहाँ कर दिया गया, अजमेर से माउंट आबू, यानी गोरों को यहाँ पर गर्मी लगने लगी तो ये यहाँ से कहाँ चले गए, माउंट आबू, और माउंट आबू को आपको पता ही है शिमला वगैरह कहते हैं। तो राजस्थान में क्रांति का राष्ट्रीय नेतृत्व आपको पूछ ले, राजस्थान में क्रांति का नेतृत्वकर्ता आपको पूछे सॉरी, तो आवा के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत को कहते हैं। यानी कि राजस्थान में क्रांति के नेतृत्वकर्ता आवा के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत को कहा जाता है। मैं आपको जल्दी जल्दी बताऊंगा, देखो मुझे पता है सबको ये टॉपिक आता है, बहुत ईजी है, पर अदर स्टेट वाले जो विद्यार्थी मेरे से जुड़े हुए हैं काफ़ी टाइम से मेरे को कमेंट, मैसेज, इनबॉक्स, व्हाट्सअप इत्यादि जगह मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर रहे हैं कि आप सर प्लीज़ पार्ट ए का जो कुछ सेशन है बचा हुआ है मेरे यूट्यूब पे, मैं आपको बता दूं मेरे चैनल पे आपको dearagriculture चैनल सर्च करना है, आपको foodsafetyofficer की सारी क्लासेस मिल जाएगी। बहुत अच्छी बात है कि वैकेंसी भी आ चुकी है, तो वहाँ से आप आराम से तैयारी कर सकते हो। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियाँ थी? अब ये एग्जाम में पूछेगा आपको कि राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियाँ थी, तो आपको डायरेक्टली जवाब देना है राजस्थान में छः सैनिक छावनियाँ थी। कितनी थी मेरे मित्रों? छः सैनिक छावनियाँ थी। आपको याद रखने का तरीका मैं बता देता हूँ, A B D, A B C नहीं करना, ए बी डी करना है। यानी कि कैसे, ए ए यानी एरिनपुरा, बी यानी ब्यावर, ब्यावर जो कि अजमेर में है, एरिनपुरा पाली में है, देवली टोंक और एन के एन यानी कि नसीराबाद, खेरवाड़ा और नीमच। नीमच वर्तमान में एमपी है, आपको ध्यान रखना है, और खेरवाड़ा उदयपुर में है, नसीराबाद अजमेर में है। आगे चलते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की योजना कितने व्यक्तियों ने बनाई? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की योजना अज्जी मुल्ला खां और रंगोजी बापू, दो व्यक्तियों ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की योजना बनाई थी। अज्जी मुल्ला खां ये कानपुर के थे और रंगोजी बापू ये सतारा महाराष्ट्र के रहने वाले थे। आप आगे चलते हैं मेरे मित्रों, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पूर्व में जो निर्धारित तिथि थी वो कितनी थी? अठारह सौ सत्तावन की जो पूर्व में निर्धारित तिथि थी वो थी इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन। इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन, ये तो अच्छे से याद कर लो। पर क्रांति की प्रारंभ तिथि कौन सी थी? क्रांति की प्रारंभ, ये मैं भारत में बात कर रहा हूँ अभी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की पूर्व में निर्धारित तिथि इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन थी और क्रांति की प्रारंभ तिथि आपको पूछे तो क्रांति की प्रारंभ तिथि आपके पास हो जाएगी दस मई अठारह सौ सत्तावन, मेरठ यूपी से प्रारंभ हुई थी। अब देखना राजस्थान में क्रांति कब प्रारंभ हुई थी? 28 मई अठारह सौ सत्तावन को। और राजस्थान में जो क्रांति प्रारंभ हुई थी वो नसीराबाद से प्रारंभ हुई थी। ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी। वैसे हम यहाँ पे सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं, आपको बता दूँ। देखिएगा इस क्रांति के प्रथम शहीद कौन थे? तो इस क्रांति के जो प्रथम शहीद थे, इस क्रांति के प्रथम शहीद आपसे पूछे तो वो थे मंगल पांडे। मंगल पांडे के बारे में हम उनकी जीवन की जो परिचर्चा है वो हम कर लेते हैं। ये यूपी के बलिया के निवासी थे। मंगल पांडे कहाँ से संबंध रखते हैं? यूपी के बलिया के निवासी थे। ये बैरकपुर सैनिक छावनी की चौंतीसवीं रेजिमेंट में इन्फेंट्री के सिपाही थे। ये बैरकपुर सैनिक <clears throat> सैनिक छावनी की चौंतीसवीं, वैसे ये पीडीएफ आपको मैं ट्राई करूंगा कि मैं आप सभी के पास ग्रुप में, मेरे जो भी ग्रुप से जुड़े हुए लोग उनको मैं शेयर कर दूं। बाकी मैं आपको बता दूं एफएसओ के जो भी foodsafetyofficer के उनके सभी के नोट्स, ये कृषि पर्यवेक्षक के लिए भी महत्वपूर्ण रहने वाली है ये क्लास। तो आपको बता दूं वैसे ये जो सारी मेरे नोट्स हैं, पीडीएफ है, वो मैंने शेयर कर दी है, और भी मेरे पास जो कुछ मैटर रहेगा एफएसओ के रिगार्डिंग वो मैं शेयर कर दूंगा। ये बैरकपुर सैनिक छावनी की चौंतीसवीं रेजिमेंट में इन्फेंट्री के सिपाही थे। मंगल पांडे ने उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को दो अंग्रेज अधिकारियों की हत्या कर दी थी।
देखो हुआ क्या, ये मंगल पांडे है। मंगल पांडे क्रांति के प्रथम शहीद कहलाते हैं। मैं भारत की बात कर रहा हूँ मेरे मित्रों। मंगल पांडे ये यूपी के बलिया के निवासी थे। ये बैरकपुर सैनिक छावनी के चौंतीसवीं रेजिमेंट में इन्फेंट्री के सिपाही थे। मंगल पांडे ने 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को दो अंग्रेज अधिकारियों की क्या कर दी, यहाँ पर हत्या कर दी थी। उन अंग्रेज अधिकारियों का नाम क्या था, उन अंग्रेज अधिकारियों का हम नाम देख लेते हैं। तो उन अंग्रेज अधिकारियों का नाम था लेफ्टिनेंट बाव मेजर हयूरसन। इन्हें फांसी दे दी गई आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। यानी कि इन्होंने हत्या कब की, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन, और इन्हें मंगल पांडे को फांसी कब दी, तो इन्हें फांसी दी आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान के प्रथम शहीद आपको पूछ ले तो राजस्थान के प्रथम शहीद है अमरचंद भाटिया, यानी इन्हें कहते हैं राजस्थान का Mangal Pandey. Governor general Lord Hardinge ने ब्राउन बेस राइफल के स्थान पर, देखना अब बात समझने योग्य आएगी पूरी पूरी, गवर्नर जनरल कौन उस समय, लॉर्ड होर्डिंग ने ब्राउन बेस, एक राइफल होती है, ब्राउन बेस राइफल के स्थान पर एनफील्ड राइफल को सेना में लागू किया। इसके कारतूस के चारों ओर गाय और सुअर की चर्बी होती थी जिसे दांत से काटना पड़ता था। अतः भारतीय सैनिकों ने इसका विरोध किया, यानी कि विरोध यहाँ पे हुआ। और एनफील्ड राइफल का जो प्रथम विरोध, ये पूछा जाता है एनफील्ड राइफल का प्रथम विरोध कहाँ हुआ, तो बैरकपुर सैनिक छावनी। रट लो मेरे मित्रों, एरक जो एनफील्ड राइफल है, पहले तो दो चीज़ें याद रख लो कि कौन सी राइफल की जगह कौन सी आई, ब्राउन बेस की जगह कौन सी आई, एनफील्ड आई। और एनफील्ड का प्रथम विरोध कहाँ हुआ, बैरकपुर सैनिक छावनी। तीन चीज़ें याद रखनी है कि ब्राउन बेस की जगह कौन सी आई, किस कौन सी की जगह कौन सी आई, ब्राउन बेस की जगह एनफील्ड आई, और एनफील्ड का प्रथम विरोध कहाँ हुआ, बैरकपुर में हुआ। अब नसीराबाद छावनी में क्रांति, अब हम देख लेते हैं आगे। नसीराबाद छावनी में जो क्रांति हुई थी उसके बारे में देखो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आने वाली है अब तो। नसीराबाद छावनी में क्रांति, राजस्थान में क्रांति का प्रथम स्थल, राजस्थान में क्रांति का प्रथम स्थल आपको पूछे तो नसीराबाद छावनी। और छावनी में क्रांति कब हुई, 28 मई अठारह सौ सत्तावन, पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री द्वारा। कौन सी, पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री द्वारा। आपको ध्यान रखना है मेरे मित्रों, पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री ने ही नसीराबाद छावनी में अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को क्रांति की। देखो यहाँ पे याद रखने योग्य चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। क्रांति की प्रारंभ तिथि इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन, भारत में क्रांति कब प्रारंभ हुई, दस मई अठारह सौ सत्तावन, राजस्थान में क्रांति कब प्रारंभ हुई, अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मैं आपके साथ जो साझा कर रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें है। नसीराबाद में नेतृत्व कितने किसने किया, तो बख्तावर सिंह ने किया था। नेतृत्व किसने किया मेरे मित्रों, बख्तावर सिंह ने किया था। ये नेतृत्व की बात कर लेते हैं, ये नेतृत्व किया था बख्तावर सिंह ने। नसीराबाद छावनी का नारा क्या था, चलो delhi. विद्रोह का कारण पंद्रहवीं, चलो delhi मारो फिरंगी नहीं है यहाँ पर, चलो delhi नारा नसीराबाद छावनी में दिया था, चलो delhi ही खाली, ये ध्यान रखना है। विद्रोह का कारण क्या था, पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री के सैनिकों को अजमेर शहर से हटाकर क्या कर दिया, नसीराबाद ले। अजमेर के पास ही एक जगह है नसीराबाद, वहाँ पर क्या हुआ, इन्हें अजमेर से हटाया। जो पंद्रहवीं नेटिव, देखो एक बार मित्रों इस बात को समझो, पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री के जो सैनिक थे, नेटिव एन आई मतलब नेटिव इन्फेंट्री, नेटिव इन्फेंट्री के जो पंद्रहवीं के सैनिक थे, जैसे बटालियन होती है ना, राजपूत बटालियन, जाट बटालियन, ऐसे मतलब उस टाइम नेटिव इन्फेंट्री हुआ करती थी।
तो उस समय क्या हुआ कि जो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री थी उसे अजमेर से हटाया, नसीराबाद भेज दिया। और नसीराबाद जब भेजा तो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री ने ही वहाँ जाके क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया। और विद्रोह का कारण क्या था? यही कारण था कि हमें यहाँ से वहाँ क्यों ले जा रहे थे। उनका, उनके पास कोई जवाब भी नहीं था अंग्रेजों के पास। विद्रोहियों द्वारा अंग्रेज अधिकारी स्पटिक्स व न्यूबेरी की हत्या कर दी गई। देखो दो आदमियों की यहाँ पर हत्या कर दी इन्होंने ब्यावर जाके। ये क्रांतिकारी भरतपुर रियासत होते हुए दिल्ली पहुंच गए। अब देखना मजे वाली बात, ये भरतपुर रियासत होते हुए दिल्ली पहुंच गए। अब हम पढ़ेंगे भरतपुर में, यानी नसीराबाद से ये कहाँ जा रहे हैं। क्रांति का क्रम पूछ लेते हैं कई बार मेरे मित्रों, आजकल एग्जाम में अलग अलग तरह के प्रश्न आते हैं, तो हो सकता है आपको ऐसे पूछ ले, नसीराबाद से क्रांतिकारी कहाँ गए, भरतपुर गए। तो भरतपुर के तत्कालीन शासक कौन, जसवंत सिंह। आप जसवंत जोधपुर वाला मत समझ लेना, जसवंत सिंह। और जसवंत सिंह कौन, जसवंत सिंह तो भरतपुर रियासत में, और उस समय वहाँ का शासक जसवंत सिंह हुआ करता था। वहाँ का पीए, पीए मतलब आप देखना पॉलिटिकल एजेंट क्या होता है मेरे मित्रों, पॉलिटिकल एजेंट, पॉलिटिकल एजेंट। और पॉलिटिकल एजेंट की जब हम बात करें तो वो है मोरिसन, यानी कि ये पॉलिटिकल एजेंट भी अलग-अलग रियासत के हुआ करते थे। मैं आपको लास्ट में पूरे पॉलिटिकल एजेंट अच्छे से याद करा दूंगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। भरतपुर रियासत में क्रांति, भरतपुर के तत्कालीन शासक कौन, जसवंत सिंह। और वहाँ के पॉलिटिकल एजेंट कौन, वहाँ के पॉलिटिकल एजेंट तो कौन, उनका नाम क्या, मोरिसन। उनका नाम क्या, मोरिसन। आपको याद रखना है भरतपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन, मोरिसन। मेरे साथ साथ बोलोगे तो आपको आराम से याद भी होने वाला है। यहाँ गुजर वे मेव जाति के द्वारा क्रांति गई, ये लाइन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आरएस के एग्जाम तक पूछी गई है मेरे मित्रों कि भरतपुर में कौन सी जाति ने क्रांति की, और भरतपुर में क्रांति की थी गुजर और मेव। गुजर और मेव में भरतपुर रियासत में मोरिसन ने भागकर आगरा के दुर्ग में शरण ली। मोरिसन ने भागकर आगरा के दुर्ग में शरण ली, ये भी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी कि भरतपुर रियासत में देखो, बिना देखे आपको मैं बिना देखे मेरे साथ बोलो इस चीज़, आंखें बंद करो एक बार मेरे मित्रों, आंखें बंद कीजिएगा और मेरे साथ बोलिएगा कि भरतपुर के तत्कालीन शासक कौन, जसवंत सिंह। भरतपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन, मॉरिसन। और भरतपुर में जब मॉरिसन ने, मॉरिसन के पीछे लोग भागे तो इसने कहाँ शरण ली, आगरा के दुर्ग में शरण ली। और इससे पहले यहाँ पे कौन कौन सी जातियाँ आई, गुजर मेव, गुजर मेव। अरे आपको मैं आराम से याद करवा दूंगा, चिंता करने की बात ही नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखो मैं आपको शासक भी बता देता हूँ, मैं यही साथ साथ ही पॉलिटिकल एजेंट भी बताऊँगा, ठीक है। तो मैं पॉलिटिकल एजेंट की बात कर लेता हूँ मेरे मित्रों। पॉलिटिकल एजेंट की जब हम बात करें तो पॉलिटिकल एजेंट की हम बात करें, ये थोड़ी साइज इसकी ठीक कर लेते हैं एक बार, ठीक है। इसका कलर भी चेंज कर लेते हैं, एक मिनट मेरे मित्रों, ठीक है। ये अपने सही है, मतलब जो चल रहा है वो सही है, ठीक है। देखो मेवाड़ यानी कि उस समय कुछ रियासतें हुआ करती थी, उनके कुछ राजा हुआ करते थे, उनके कुछ पॉलिटिकल एजेंट हुआ करते थे। तो मेरे साथ बोलिएगा मेरे मित्रों कि मेवाड़ का राजा कौन, स्वरूप सिंह। मेवाड़ का राजा कौन, स्वरूप सिंह। मेरे साथ बोलिएगा, याद हो जाएगा मेरे मित्रों। मैं तीन बार बोलूँगा, मेवाड़ का राजा कौन, स्वरूप सिंह। मेवाड़ का राजा कौन, स्वरूप सिंह। मेवाड़ का राजा कौन, स्वरूप सिंह। मेवाड़ का राजा कौन, स्वरूप सिंह।
मेवाड़ का राजा कौन? स्वरूप सिंह। मेवाड़ का राजा कौन? स्वरूप सिंह। ठीक है, अब जोधपुर का राजा कौन? तख्त सिंह। जयपुर का राजा कौन? राम सिंह। जयपुर का राजा कौन? राम सिंह सेकंड। कोटा का राजा कौन? राम सिंह सेकंड। भरतपुर का राजा कौन? जसवंत सिंह सेकंड, जो अभी हमने देखा था। सिरोही का राजा कौन? से से शिव सिंह, ध्यान रख लेना। बीकानेर का राजा कौन? सरदार सिंह। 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 करौली का राजा कौन? मदनपाल सिंह। बांसवाड़ा का राजा कौन? लक्ष्मण सिंह। झालावाड़ का राजा कौन? पृथ्वी सिंह। बूंदी का राजा कौन? शिव सिंह, सॉरी बूंदी का राजा राम सिंह। अब देखो, दो कन्फ्यूजन आपके साथ भी है और वो हर किसी स्टूडेंट के साथ होते हैं। मैं आपको नॉर्मली एक चीज़ बता देता हूँ कि अलवर का एक बार मैं दो ये राजा पढ़ लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। अलवर का राजा कौन? बन्नी सिंह। और धौलपुर का राजा कौन? भगवंत सिंह। अब देखो, आपको याद करवाता हूँ अच्छे से, एक बार देखना। अच्छा, यहाँ पे क्या हुआ, जयपुर का राजा राम सिंह सेकंड है, कोटा का राजा राम सिंह सेकंड है, पर बूंदी का राम सिंह है। ये तीन तो आपको अच्छे से याद रखने हैं, याद भी हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। जोधपुर का आपको याद है, मेवाड़ का मैं याद करवा देता हूँ स्वरूप सिंह, वैसे कई विद्यार्थियों को याद भी है। कोटा का कौन है? फिर राम सिंह सेकंड है। भरतपुर का अभी हमने देख लिया, सिरोही का से शिव सिंह हो जाएगा, बीकानेर का आप जानते ही हो सरदार सिंह है, करौली का मदनपाल है, बांसवाड़ा का लक्ष्मण सिंह है, झालावाड़ का पृथ्वी सिंह है, बूंदी का राम सिंह सेकंड है, अलवर का बन्ने सिंह है, धौलपुर का भगवंत सिंह है। मेरे साथ बोलो, आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। देखो, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बोला था कि भरतपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन, और भरतपुर का जब मैंने पॉलिटिकल एजेंट बोला तो मैंने बोला कि वहाँ का है आपका मोरिसन। कौन है? मोरिसन। तो आपको ध्यान रखना है। उसी प्रकार बाकी पॉलिटिकल एजेंट भी याद करने हैं। तो उसी प्रकार हम बात कर लेते हैं मेवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट। मेवाड़ का कौन? सावर्स। मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट कौन? सावर्स। मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट कौन? सावर्स। जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन? मैकमोसन। जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन? मैकमोसन। उसी प्रकार जयपुर का ईडन, जयपुर का ईडन, कोटा का बर्टन, कोटा का बर्टन, कोटा का बर्टन, भरतपुर का मोरिसन, भरतपुर का सिरोही में कौन? J D Hall, J D Hall. वैसे राजस्थान में क्या होता है, पश्चिमी राजस्थान में मतलब कोई भी मेहमान जब आता है ना, तब उन्हें अप, हम क्या करते हैं, बड़े हॉल में बिठा के, जैसे पश्चिमी राजस्थान वालों की मैं बात करता हूँ, तो बड़े हॉल में बिठा कर हम उन्हें वो मतलब हलवा होता है ना हमारे उधर, हलवे को जैसे पश्चिमी राजस्थान की हम बात करें तो वहाँ सीरा बोलते हैं, तो हम वहाँ सीरा जिमाते हैं उनको। तो इसी प्रकार आप याद रख सकते हो सिरोही का जेडी हॉल, हॉल में बैठ कर क्या जिमना है, सीरा जिमना है। ये थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी मैं आपको बता दूं, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम के माध्यम से, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से मैं आपको अपने नंबर, मोबाइल नंबर आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप नंबर ले लीजिएगा। देखो नीमच छावनी में क्रांति, अब देखना ये पहले क्या हुआ, नसीराबाद से भरतपुर आए, भरतपुर से अब नीमच छावनी में क्रांति करने जा रहे हैं। एग्जाम में एक ही डेट अभी तक पूछी गई है कि नीमच छावनी में क्रांति कब हुई। नीमच छावनी में क्रांति हुई थी तीन जून अठारह सौ सत्तावन। नेतृत्वकर्ता पूछे ही जाते हैं अक्सर, नेतृत्वकर्ता मोहम्मद अली बेग व हीरा सिंह है। तत्कालीन अंग्रेज अधिकारी कर्नल एबोट था। इस छावनी में आटे में हड्डी का चूरा मिले होने की आशंका कहाँ हुई, यानी कि एग्जाम में सीधा सा प्रश्न पूछा गया है कि आटे में हड्डी के चूरा मिले होने की अफवाह कहाँ फैली थी, कौन सी छावनी में फैली थी, तो नीमच छावनी में फैली थी, जिस जिसने मेवाड़ के सैनिक अधिकारी अर्जुन सिंह ने दूर किया। यह भी पूछा गया किसने दूर किया, सॉरी दोस्तों, अर्जुन सिंह ने दूर किया था। इस छावनी में कर्नल एबोट द्वारा भारतीय सैनिकों को, यानी कि कर्नल एबोट कौन, तत्कालीन अंग्रेज अधिकारी, और इस इसने क्या किया देखना, इस कर्नल एबोट ने भारतीय सैनिकों को स्वामी भक्त की शपथ दिलाई और जिसका विरोध किसने किया, मोहम्मद अली बेग ने किया। नीमच छावनी में मोहम्मद अली बेग ने विरोध कर दिया और बोला कि जब अंग्रेजों ने अपनी शपथ का पालन नहीं किया तो हम ऐसा करने के लिए बाध्य नहीं है। ये भी बड़े आदमी तगड़े हुआ करते थे उस टाइम। मैं बता दूँ, अंग्रेजों के विरुद्ध ये इन्होंने विद्रोह करने वाले व्यक्ति बहुत अच्छे हुआ करते थे, यानी कि अंग्रेजों को एक विद्रोह मतलब अपने आप में आप समझ ही सकते हो वो चीज़ें। तो अब देखना आगे चलते हैं, इतने अच्छे से आपको चीज़ें बताने वाला हूँ। नीमच से भागे अंग्रेज परिवार, ये तो सीधा सीधा एग्जाम में आ गया, समझ लो छप गया प्रश्न। नीमच से भागे अंग्रेज परिवार के 40 सदस्यों ने क्या कर दिया, चित्तौड़गढ़ के डूंगला गांव में रुगाराम किसान के घर शरण ली। आपको ध्यान रखना है। देखो नीमच से भागे, ये एग्जाम में पूछा जाता है, मेरे साथ बोलो, नीमच से भागे कौन भागे, अंग्रेज भागे। कितने सदस्य, 40 सदस्य। 40 सदस्य ने क्या कर दिया, चित्तौड़गढ़ में, चित्तौड़गढ़ का एक गाँव है डूंगला गाँव, डूंगला गाँव में रुगाराम किसान के घर, अब किसानों के पास ये शरण लेने लग गए अंग्रेज। अब देखना होगा क्या, आगे बहुत अच्छी कहानी आने वाली है। अब इन अंग्रेजों को, यानी कि अंग्रेज कौन, जो भागे थे वहां से, वो 40 परिवार के सदस्यों की मैं बात कर रहा हूँ जो नीमच से भागे। इन अंग्रेजों को मेवाड़ के, इन अंग्रेजों को मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह ने पिछोला झील के जंग मंदिर में ठहराया। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। देखो ये लाइन बहुत दो तीन बार एग्जाम में पूछ ली है कि जो नीमच से अंग्रेज परिवार के 40 सदस्य भागे थे उनको सबसे पहले शरण किसने दी, रूगाराम ने। रूगाराम के बाद शरण किसने दी, महाराणा स्वरूप सिंह ने, मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह। अभी हमने देखा कि मेवाड़ के महाराजा कौन, स्वरूप सिंह। ये मेवाड़ के महाराणा यही है स्वरूप सिंह, जो पिछोला झील के जग मंदिर में अंग्रेजों को ठहरा देते हैं। अब देखना नीमच के क्रांतिकारियों को शाहपुरा रियासत के शासक लक्ष्मण सिंह ने शरण दी। अब देखना तीन प्रश्न तो बड़े इंपॉर्टेंट बन गए कि नीमच से सबसे पहले जब क्रांतिकारी भागे थे उन्हें किसने शरण दी थी, उसका आदमी का नाम है रुगाराम। रुगाराम कौन, किसान। बेचारा किसान ने तो किसको शरण दे दी, अंग्रेजों को शरण दे दी। वो तो डरते थे इसलिए शरण दे दी, उसकी कोई गलती नहीं। अब देखना इंपॉर्टेंट बात तो यहाँ से होने वाली है कि उसके बाद रुगाराम के बाद शरण किसने दी, अरे इन्होंने भी दे दी, मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह ने भी क्या दे दी, इनको शरण दे दी। वैसे तो मैं आपको बता दूं, मैं सोच रहा हूँ दो तीन दिन में ये व्हाइट बोर्ड ला के एक अच्छा सा आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी क्लासें लाऊँ। मेरा तो बहुत मन करता है मेरे मित्रों, मैं आपके साथ जुड़ा रहूँ। और आपको बता दूँ, मुझे पिछली बार भी जब एफ एस ओ के विद्यार्थी एग्जाम देने आए तो बहुत सारे विद्यार्थी मिले और मुझे बहुत खुशी हुई। और बहुत सारे विद्यार्थी जब लाइक कमेंट मैसेज करते हैं बहुत खुशी होती है कि ऐसे विद्यार्थी जो मेरे से जुड़े हुए हैं, अदर स्टेट से हैं, काफ़ी राजस्थान में गवर्नमेंट नौकरी के अंदर हैं। जैसे मैं आपको बता दूं बीकानेर से हैं, कभी विद्यार्थी कल परसों ही मैसेज आया, बहुत सारे विद्यार्थी हैं, मुझे बहुत खुशी होती है। आपको बता दूं रॉयल इंस्टीट्यूट का आपको यदि कोई कोर्स लेना है, ऑनलाइन कोर्स लेना है, तो उसमें कुछ हेल्प मेरे से जो हो सकती है डिस्काउंट के लिए मैं कोशिश करूँगा सर से बात करके पाँच सात विद्यार्थी यदि किन्हीं को कोर्स लेना है तो मेरे नंबर पर आप व्हाट्सअप मैसेज कर देना, हंड्रेड परसेंट आपको थोड़ा बहुत तो डिस्काउंट मैं दिलाऊंगा, मतलब ट्राई करूँगा मैं इसके लिए।
ठीक है, आगे चलते हैं। तो नीमच के क्रांतिकारियों को शाहपुरा रियासत के लक्ष्मण सिंह ने शरण दे दी। नीमच के क्रांतिकारियों को, अंग्रेजों को नहीं भैया, इन्होंने तो क्रांतिकारियों को शरण दे दी और लक्ष्मण सिंह ने शरण दी, परंतु इसने सावर्स के लिए किले का दरवाजा नहीं खोला। सावर्स के लिए क्या नहीं करा। अब देखना, एक ही आदमी ऐसा है जो नीमच का क्रांतिकारी है, ठीक है, लक्ष्मण सिंह, सॉरी शाहपुरा रियासत का जो लक्ष्मण सिंह है, तो इसने क्या करा, क्या करा, इसने करा क्रांति। बोलो इसने क्या करा, क्रांतिकारियों को तो शरण दी, इसने अंग्रेजों को शरण नहीं दी। मेवाड़ के मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट सावर्स था, उस समय किले का दरवाजा नहीं खोला। अंत में सावर अतः सावर्स ने नीमच छावनी पर पुनः अधिकार कर लिया। ये क्रांतिकारी टोंक रियासत होते हुए कहाँ पहुंच गए, दिल्ली पहुंच गए। टोंक रियासत में क्रांति, अब हम पढ़ लेते हैं टोंक रियासत में क्रांति। देखो टोंक एकमात्र ऐसी रियासत जो मुस्लिम रियासत थी, ये आप जानते हो। टोंक राजस्थान की एकमात्र ऐसी रियासत जो मुस्लिम रियासत थी, जिसकी स्थापना 1817 ईस्वी में अमीर खां पिंडारी ने। अभी एक एग्जाम हुआ था वन रक्षक का, मैं आपको बता दूं वहाँ पे स्पष्ट रूप से एक प्रश्न पूछा गया था, राजस्थान में वन रक्षक का एग्जाम हुआ, वनपाल का एग्जाम हुआ, वहाँ पे पूछा गया था कि टोंक रियासत की स्थापना किसने की, और वहाँ पे सन भी थी तो अमीर खां पिंडारी। आपको बता दूँ दो ऑप्शन ऐसे मतलब कन्फ्यूजन में था कि वो प्रश्न क्या आएगा, फिर अठारह सौ सत्रह वहाँ पर था तो लोगों ने वो सही भी किया होगा। मैं आपको बता दूं टोंक रियासत में क्रांति के बारे में हम बात कर रहे थे। टोंक के तत्कालीन नवाब वजीरुद्दौला है, उन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया, अतः आम लोगों द्वारा इन्हें ईसाई राजा कह दिया। वजीरुद्दौला का क्या कह दिया, ईसाई राजा कह दिया गया। नेतृत्वकर्ता यहाँ पे पूछा जाता है नासिर मोहम्मद और अमीर अली है। टोंक की प्रजा ने क्रांतिकारियों का साथ दिया। टोंक की प्रजा ने किसका साथ दिया, क्रांतिकारियों का साथ दिया। टोंक की प्रजा ने क्रांतिकारियों का साथ दिया। ये देखो टोंक की प्रजा ने क्रांतिकारियों का साथ दिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है लाइन। एकमात्र ऐसी रियासत जहाँ के राजा प्रजा दोनों ने किसका साथ दे दिया मेरे मित्रों, दोनों ने उसका साथ दे दिया, किसका, अंग्रेजों का। पर यहाँ पर क्या हो रही है, टोंक वो तो जयपुर है, वो उसकी अलग बात करेंगे यार, सॉरी अभी मैं बीच में बोल गया उसको। देखो नेतृत्वकर्ता नासिर मोहम्मद अमीर अली, टोंक की प्रजा ने क्रांतिकारियों का साथ दिया। मोहम्मद अली मुजीब के अनुसार महिलाओं द्वारा भी टोंक के क्रांति की गई थी। कौन कहती है, टोंक रियासत में महिलाओं ने भी क्रांति की, और ये बात कौन कहता है, मोहम्मद मुजीब के अनुसार महिलाओं द्वारा भी टोंक रियासत में क्रांति हुई। और ये नाटक है, किसका नाटक है, मोहम्मद मुजीब का एक नाटक है, उस नाटक में उसने ये बात कही है कि आजमाइश नाटक में कही है। टोंक रियासत में अंग्रेजों की छावनी देवली में स्थित थी, जहां पाँच जून को सैनिकों ने विद्रोह किया। आगे चलते हैं। मुख्य प्रश्न, किस राजा ने नीमच के विद्रोही सैनिकों को अपने यहाँ ठहराकर उनकी सहायता की? शाहपुरा के राजा लक्ष्मण सिंह। किस राजा ने नीमच के, देखो मुख्य प्रश्न बता देता हूँ, तीन प्रश्न ऐसे हैं जो एग्जाम में सीधे सीधे पूछे जाते हैं। किस राजा ने नीमच के विद्रोही सैनिकों को अपने यहाँ ठहराकर उनकी सहायता की? किस राजा ने नीमच के विद्रोही सैनिकों को अपने यहाँ ठहराकर उनकी सहायता की? देखो देखो कैसा प्रश्न, किस राजा ने नीमच के विद्रोही सैनिकों को यानी कि उन क्रांतिकारियों को किसने ठहराया? तो शाहपुरा के शासक लक्ष्मण सिंह ने। इसने क्या नहीं किया, सावर्स के लिए दरवाजा नहीं खोला, आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं, देखना बहुत इंपॉर्टेंट आएगा। राजस्थान के किस स्थान पर क्रांति की नियत तिथि पर विद्रोह हुआ था? किसी को नहीं पता, मैं बता दूं हंड्रेड परसेंट।
भरतपुर में, ठीक है। निमाड़ा के किस व्यक्ति ने सोम को सम्राट घोषित कर अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का बिगुल बचाया? फिरोज शाह निमाड़ा का शासक हुआ करता था और स्वयं को सम्राट घोषित कर दिया और अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का बिगुल बचा दिया। ऐसा कौन सा आदमी रे? ऐसा तो फिरोज शाह रे। अलवर में क्रांति, अलवर के तत्कालीन शासक बन्नो सिंह थे, इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया। अलवर के तत्कालीन शासक उस समय कौन हुआ करते थे? अलवर के तत्कालीन शासक हुए थे बन्नो सिंह और इन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया। अरे अंग्रेजों को देते थे साथ तो ये। अब देखो दो चीजें याद रखना, आत्माराम, आत्माराम पांडुरंग ने अठारह सौ सड़सठ में क्या की? प्रार्थना समाज की स्थापना की। आयो अंग्रेज मूल करे ऊपर बांकीदास की रचना है। एक रचना आपको ध्यान रखनी है, आयो अंग्रेज मूल करे ऊपर बांकीदास की रचना है। आत्माराम पांडुरंग ने अठारह सौ सड़सठ में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। देखना। अब आती है अजमेर नगर में क्रांति। अब ये अजमेर आ गए क्रांतिकारी, अब नसीराबाद नहीं है, अजमेर आ चुके हैं। 9 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को अजमेर नगर में क्रांति हुई और नसीराबाद में कब हुई मेरे मित्रों? 28 मई अठारह सौ सत्तावन। क्रांतिकारियों ने तारागढ़ के कारागार पर आक्रमण कर 50 से अधिक बंदियों को मुक्त करवा दिया, ठीक है। कर्नल गढ़ बीटली कर्नल डिक्सन ने ब्यावर में रेजिमेंट को अजमेर भेजा तथा जोधपुर, देखो ये ब्यावर रेजिमेंट, ब्यावर में रेजिमेंट को कर्नल डिक्सन ने वापस अजमेर भेजा, वो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री थी, वो अलग है। तथा जोधपुर महाराजा तख्त सिंह ने कुशल सिंह सिंघवी के नेतृत्व में जोधपुर की राजकीय सेना को अजमेर भेजकर शांति स्थापित की। अजमेर एक, अक्सर एक प्रश्न पूछा जाता है कि यहाँ पर कौन कौन से दो व्यक्ति है जो जिन्होंने अजमेर में शांति स्थापित की। एक तो कुशल सिंह सिंघवी के नेतृत्व में राजकीय सेना आई और राजकीय सेना को भेजा, और दूसरी जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह हुआ करते थे, और दूसरा ब्यावर का मेयर रेजिमेंट अजमेर भेज दिया कर्नल डिक्सन ने। अब आती है एरिनपुरा में। एरिनपुरा में कब हुई? इक्कीस मई अठारह सौ सत्तावन। नेतृत्वकर्ता कौन है वहाँ? शीतल प्रसाद है, तिलक राम है, मोती खां है, ठीक है। शीतल प्रसाद, तिलक राम, मोती खां, शीतल प्रसाद, तिलक राम, मोती खां, शीतल प्रसाद, तिलक राम, मोती खां, ये आपको ध्यान रखना है। एरिनपुरा छावनी में क्रांति 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन, नेतृत्वकर्ता हो गए शीतल प्रसाद, तिलक राम, मोती खां। रुको भाई, नारा दिया चलो delhi मारो फिरंगी, चलो delhi. यहाँ पर देखो चलो delhi मारो फिरंगी, अभी हमने थोड़ी देर पहले कौन सा देखा था? केवल चलो delhi का नसीराबाद छावनी में देखा था। आपको ध्यान रखना है, चलो delhi मारो फिरंगी, ये नारा प्रथम बार सैनिक शिवदत्त सिंह ने दिया था। किसने दिया? सैनिक शिवदत्त सिंह ने ये नारा दिया था। उसके बाद देखो ये क्रांतिकारियों ने एजीजी के पुत्र अलेक्जेंडर की हत्या कर दी। ठाकुर शिवनाथ सिंह के नेतृत्व में एरिनपुरा के सैनिक delhi की ओर चले। अब देखना आउवा में क्रांति, और आउवा में भयंकर क्रांति होने वाली है, आपको पता ही है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ आज के टॉपिक में आपको। आउवा मारवाड़ का एक ठिकाना था, यहाँ के ठिकानेदार ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत थे। आउवा मारवाड़ का ठिकाना था, कहाँ का ठिकाना? मारवाड़ का। यहाँ के ठिकानेदार कौन? ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत। कुशाल सिंह जो महाराणा तख्त सिंह के बीच, देखो कुशाल सिंह के बीच और महाराणा तख्त सिंह के बीच एक बात थी, वो थी रेक के प्रश्न को लेकर मनमुटाव था, और ये मनमुटाव क्या बना? युद्ध का कारण, <clears throat> युद्ध का कारण बना।
क्रांतिकारियों ने जोधपुर की राजकीय सेना व अंग्रेजों की सेना को संयुक्त रूप से दो युद्धों में पराजित किया। अब देखना क्रांतिकारियों के मध्य, और बहुत मजा आ रहा है मेरे को तो क्रांति के अंदर आपको बढ़ाने में। क्रांतिकारियों ने जोधपुर की राजकीय सेना और अंग्रेजों की सेना को संयुक्त रूप से दो युद्धों में, दो युद्ध कर लिए। किसने कर लिए? अरे इसने कर लिए, अवा का ये जो कुशल सिंह था इसने कर लिए अंग्रेजों से। बोला क्या है, हम युद्ध आपसे ही करेंगे, डरते थोड़ी हैं। अब देखना अवा में क्रांति का देखना, युद्ध देखना, बहुत ही अच्छे युद्ध है, मजा आ जाएगा आपको। बिथोड़ा का युद्ध 8 सितंबर, बिथोड़ा का युद्ध कब हुआ? 8 सितंबर। दो युद्धों की डेट याद कर लेना। बिथोड़ा का युद्ध, बिथोड़ा कहाँ? पाली में। चेलावास कहाँ? पाली में। बिथोड़ा कहाँ? पाली में। चेलावास कहाँ? पाली में। बिथोड़ा का युद्ध 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, बिथोड़ा का युद्ध 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, बिथोड़ा का युद्ध 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, चेलावास का युद्ध 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, चेलावास का युद्ध 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, चेलावास का युद्ध 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, बिथोड़ा का युद्ध। इस युद्ध में क्रांतिकारियों के विरुद्ध जोधपुर की राजकीय सेना का नेतृत्व किलेदार ओनार सिंह ने किया। एग्जाम में पूछा जाता है। देखो इस ओनार सिंह का नाम कहीं अनार सिंह भी लिखा हुआ है, तो वो चीज़ें ऐसा है ना, आपको एग्जाम में जब बैठोगे तो ऑप्शन के आधार पर प्रश्न सही हो जाते हैं। इस युद्ध में क्रांतिकारियों के विरुद्ध जोधपुर की राजकीय सेना का नेतृत्व किलेदार उनाड़ सिंह ने किया। बिथोड़ा का युद्ध, इस युद्ध में क्रांतिकारियों के विरुद्ध जोधपुर की राजकीय सेना का नेतृत्व किलेदार उनाड़ सिंह ने किया तथा अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? हितकोट ने किया। युद्ध में अनार या उनाड़ सिंह मारा गया, वह हितकोट भाग गया। क्रांतिकारियों की बिथोड़ा का युद्ध आठ सितंबर अठारह सौ सत्तावन, चेलावास का युद्ध अठारह सितंबर अठारह सौ सत्तावन और बिथोड़ा के युद्ध में क्रांतिकारियों की क्या हो गई? विजय हो गई। और क्रांतिकारियों में वो हितकोट तो भाग गया और वो दूसरा मारा गया, उसका नाम क्या? ओनाड़ सिंह। अरे अनार को जलाएंगे तो मरेगा बेचारा। देखो <clears throat> आगे चलते हैं, दूसरा युद्ध की बात कर लेते हैं, चेलावास का युद्ध। चेलावास का जब हम युद्ध पढ़ेंगे, जब हम चेलावास का युद्ध पढ़ लेते हैं तो उसके बारे में हमें ये तो पता है ये कब हुआ, 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन, 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन। इस युद्ध में क्रांतिकारियों के विरुद्ध जोधपुर की राजकीय सेना का नेतृत्व, अब मेक मोशन खुद ही आ गया। अब देखना मजा तो अब आएगा। जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? मेक मोशन। और ये मेक मोशन इस युद्ध में क्या कर रहा है भैया, ये बोला कि आप रुको, इस बार आप रुको। पहले तो क्या हुआ, उस हितकोट को भेजा, सॉरी उसको भेजा, देख लेते हैं ना, पहले किसको भेजा, नेतृत्व किलेदार ओनार, यानी ओनार सिंह को भेजा, और अंग्रेजी सेना की हितकोट था, हितकोट तो बेचारा भाग गया। अब ये हितकोट जाके मॉरिसन को बोला कि भाई मैं तो देख वहां से आ गया, भाई वहां तो कुशल सिंह ने, कुशल सिंह है, खुशहाल सिंह है, वहां तो मेरे मेरे पार नहीं पड़ने वाला। अब क्या होगा, अब बहुत खतरनाक कहानी होने वाली है, अब आप देखते रह जाओगे इस चीज़ को। इस युद्ध में क्रांतिकारियों के विरुद्ध जोधपुर की राजकीय सेना का नेतृत्व पॉलिटिकल एजेंट मैक मॉसन ने किया तथा अंग्रेजी सेना का नेतृत्व एजीजी पैट्रिक लॉरेंस ने किया था। अब देखना दोनों ही अंग्रेज आ रहे हैं भैया, अब जोधपुर की जो राजकीय सेना है उनको ये पागल बना के अंग्रेज क्या कह रहे हैं, तुमसे कुछ नहीं होगा, हम जो करेंगे वही होगा। अब अंग्रेजी सेना का नेतृत्व तो अंग्रेज कर ही रहे, पर जोधपुर की राजकीय सेना का नेतृत्व भी ये क्या कर रहा है, मॉरिसन, सॉरी मैकमोसन कर रहा है। मॉरिसन तो कहाँ था, भरतपुर था, तो मैकमोसन जोधपुर का था। तो क्रांतिकारियों की क्या हो गई यहाँ पर विजय हो गई, और इस मैकमोसन की तो धज्जियां उड़ जाएगी। देखना, मैकमोसन का सिर काट दिया और आउवा के किले पे लटका दिया रे, आउवा के किले के मुख्य द्वार पर और लटका दिया अंग्रेज अधिकारी होम्स ने। अब ये इंपॉर्टेंट पर्सन है मेरे मित्रों, आपको बता दूं, अंग्रेज अधिकारी होम्स ने आउवा किले पर अधिकार किया तथा आउवा में क्रांति का दमन किया, सॉरी क्रांति का दमन किया। देखो यहाँ पर यही प्रश्न बनते हैं दो तीन, कि एक तो बिथोड़ा बन गया, एक चेलावास बन गया। तीसरा प्रश्न बनता है कि आउवा में जब विद्रोह हो रहा था, एक मिनट, जब विद्रोह हो रहा था आउवा में, तब वहाँ पर दमन जो इनको रोका था वो किसने किया था, क्रांति का दमन किसने किया था, अंग्रेज अधिकारी होम्स ने किया था। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ठाकुर कुशाल सिंह ने आउवा किले का भार लांबिया के ठाकुर पृथ्वी सिंह को सौंप गया। अब तो जाना ही पड़ेगा किसको, कुशाल सिंह को। आउवा किले का भार किसको दिया, लांबिया के ठाकुर पृथ्वी सिंह को दिया। देखो ऐसे ध्यान रखना इस चीज़ को कि लांबिया के ठाकुर किसको दिया, पृथ्वी सिंह को। और ये कहाँ चले गए, कोठारिया के ठाकुर जोध सिंह के पास शरण ले ली। जोधपुर नहीं भैया, जोधपुर कोठारिया के ठाकुर जोध सिंह के पास शरण ले ली इन्होंने। और सलूम्बर के ठाकुर केसरी सिंह को भी कुशाल सिंह ने शरण दे दी। अब देखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आएगी अभी तो, अभी तो बहुत कुछ बाकी है क्रांति के अंदर। कुशाल सिंह के अपराधों की जांच हेतु देखो 1860 में क्या कर दिया, आत्मसमर्पण इन्होंने कर ही दिया। कुशाल सिंह के अपराधों की जांच हेतु अंग्रेजों ने टेलर आयोग का गठन किया, जिसकी रिपोर्ट के आधार पर कुशल सिंह को अपराध मुक्त घोषित कर दिया था। कुशाल सिंह को क्या हुआ, अपराध मुक्त घोषित कर दिया। अठारह में ठाकुर कुशाल सिंह की क्या हो गई, फिर मृत्यु भी इनकी हो गई थी। फिर अब आगे की बात कर लेते हैं कि आउवा ठिकाने की स्थापना ठाकुर आईदान सिंह चंपावत ने की थी। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको एक चीज़ बताई थी कि टोंक रियासत की स्थापना जब ये मुस्लिम रियासत थी तो अमीर खां पिंडारी ने की थी। कब की थी मेरे मित्रों, 1817 मैंने बताया था वो तो अठारह सौ सत्रह में की थी। उसी प्रकार आउवा ठिकाने की जो स्थापना है वो ठाकुर आईदान सिंह चंपावत ने सत्रहवीं शताब्दी के अंत में की। अभी ये आर एस में पूछा गया था, ये ध्यान रखना। आउवा में क्रांतिकारियों के प्रेरणा स्रोत क्या रहते, तो आपको बता दूं आउवा में क्रांतिकारियों के सुगाली माता और कामेश्वर महादेव मंदिर आउवा में है, ध्यान रखना, आउवा पाली में है ना, ठीक है। देखो सुगाली माता मंदिर जिसकी कैसे हुआ करते थे, दस सिर चौवन हाथ, दस सिर चौवन हाथ आउवा की कुलदेवी है। अंग्रेज अधिकारी, ये मैंने बता ही दिया कि दस सिर चौवन हाथ धातु धातु से निर्मित इनकी मूर्ति है। अंग्रेज अधिकारी होम्स द्वारा ये मूर्ति आउवा से अजमेर ले जाएगी। अब ये देखो होम्स कौन, होम्स ने क्रांति का दमन किया, वही है कि कहाँ पे किया, आउवा में किया। अब ये क्या करेगा, इस मूर्ति को ले जा रहा है, ये मरेगा, देखना अजमेर ले जाएगा, जो वर्तमान में पाली के बांगड़ संग्रहालय है। ये भगवान के उल्टे सीधे काम कर रहे थे अंग्रेज, ये मर, फिर उल्टी मौत ही मरेगी। अंग्रेज अधिकारी होम्स द्वारा ये मूर्ति आउवा से, मजा आ रहा होगा, मतलब क्रांति बढ़ने में तो मजा ही आ रहा होगा आप आज, आज तो आपको मतलब क्रांति का तो ऐसे लग रहा होगा क्रांति चल रही है। अंग्रेज अधिकारी होम्स द्वारा ये मूर्ति आउवा से अजमेर ले जाई गई, जो वर्तमान में पाली के बांगड़ संग्रहालय में सुरक्षित है। कामेश्वर मैंने बता ही दिया आउवा में है। अब देखना।
अब हम कोटा चलेंगे। कोटा में क्रांति 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को करेंगे और राजा कौन? कोटा का राम सिंह सेकंड। हमने बताया जयपुर का राजा भी कौन? राम सिंह सेकंड, जबकि बूंदी का कौन? राम सिंह केवल। ये ध्यान रख लेना आप, ठीक है। नेतृत्वकर्ता ये एग्जाम में पूछा जाता है भाई, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा सीरियस हो, क्रांति मत कर देना, यहाँ पे थोड़ा सा सीरियस होना पड़ेगा और आपको उत्तर देना पड़ेगा कि कोटा में क्रांति का नेतृत्व किसने किया। कोटा में क्रांति का नेतृत्व रिसाल दयाल जयदयाल खां, मेहराब खां, जयदयाल खां, मेहराब खां, जयदयाल खां का कामा भरतपुर का, मेहराब खां करौली का। सैनिक टुकड़ियाँ कौन सी? नारायणी पलटन, भवानी पलटन, नारायणी पलटन, भवानी पलटन। अब देखना आगे चलते हैं। अब देखना कोटा के, कोटा में क्रांति कर रहा हूं मैं। कोटा के पॉलिटिकल एजेंट कौन? कोटा का कौन? बर्टन। जयपुर का कौन था? ईडन। इसी प्रकार कोटा के पॉलिटिकल एजेंट मेजर बर्टन का सिर काटकर कोटा की सिर काट दिया और कोटा की गलियों में घुमाया और बर्टन के दो पुत्र फ्रैंक वे और तथा डॉक्टर शेल्डर व डॉक्टर केटम की हत्या कर दी गई। देखो मेजर बर्टन का तो सिर काट दिया, मेजर बर्टन का सिर कटेगा यहाँ पे, और मेजर बर्टन का जब कोटा में, कोटा की बात कर रहा हूँ, मेजर बर्टन का जब सिर कटा था तो आपको ध्यान रखना है कि मेजर बर्टन का जब सिर कटा था तो इसका कोटा की गलियों में घुमाया और बर्टन के दो ही बेटे कौन? फ्रैंक वे ओर्थर, फ्रैंक वे ओर्थर, फ्रैंक वे ओर्थर का भी काट दिया, उनकी हत्या भी कर दी, तथा डॉक्टर शेल्डर, डॉक्टर शेल्डर व डॉक्टर कोटम की भी हत्या कर दी क्रांतिकारियों ने राम सिंह सेकंड को। और वह बहुत इंपॉर्टेंट है, राम सिंह सेकंड को क्या करा? राम सिंह सेकंड को क्या करा? उसी के किले में छः महीने तक कैद रख दिया, उसी के राजमहल में बंदी बना दिया। बहुत इंपॉर्टेंट है। अंग्रेज अधिकारी रॉबर्ट्स ने, अंग्रेज अधिकारी रॉबर्ट्स ने करौली महाराज मदन पाल सिंह की सहायता से कोटा शहर पर पुनः अधिकार कर लिया। बहुत इंपॉर्टेंट। देखो जब आवा में क्रांति हुई थी तो वहाँ पे दमन जो करने वाला था क्रांति का वो होम्स था। उसी प्रकार यहाँ पे यदि हम कोटा की बात करें तो कोटा में अंग्रेज अधिकारी कौन? रॉबर्ट्स ने करौली महाराजा मदन पाल सिंह की सहायता से। अब करौली का राजा आएगा मदन पाल सिंह, उसने इस रॉबर्ट्स की सहायता की और रॉबर्ट्स और मदन पाल सिंह ने मिलकर कोटा में क्रांति का दमन किया। देखना इस इसको तो मुक्त करा दिया। अब देखना बहुत ही अंग्रेजों की चालाकी देखना तुम। इस रॉबर्ट्स नाम से एक चीज़ मेरे को याद आ रही है, मैं आपको बता दूँ। वैसे कोशिका झिल्ली नाम आपने सुना होगा, कोशिका झिल्ली, सेल मेम्ब्रेन का आपने नाम सुना होगा। तो सेल मेम्ब्रेन को इकाई झिल्ली कहने वाला आदमी कौन था? इकाई झिल्ली, जो इकाई झिल्ली कहने वाला था ना वो रॉबर्ट्स नाम का आदमी था। सॉरी मैंने बीच में बायोलॉजी थोड़ी, देखो ऐसे ही होती है क्रांति। क्रांति, अब हम क्रांति पढ़ते हैं ना तो क्रांति आएगी भैया, तो पढ़ाई में भी क्रांति होनी चाहिए। अंग्रेज अधिकारी रॉबर्ट्स वाली बताई दी। कोटा के राजा राम सिंह सेकंड के सम्मान में दी जाने वाली तोपों की सलामी संख्या सत्रह से घटाकर तेरह कर दी और करौली के महाराजा मदन पाल सिंह की सलामी बढ़ा देंगे और कितनी कर देंगे, इनकी सत्रह कर देंगे। देखो भैया ये अंग्रेज है, बड़े कुछ बड़े मतलब कुचमादी आदमी है ये, है ना। जो आदमी इनके काम आ गया ना एक घंटे में ये इतना मतलब उसके लिए कर देंगे। अब देखना इसको क्या करेंगे, मदन पाल सिंह की देखना अब क्या करते हैं। राम सिंह से, राम सिंह की तो ये बैंड बजा रहे हैं, अब देखना मदन पाल के लिए क्या कर रहे हैं। भैया मदन पाल जी के लिए क्या कर रहे हैं, जी सी आई यानी great commander India, great commander of India का इन्हें खिताब भी दे दिया, अवार्ड मिल गया इनको जी सी आई का। मदन पाल ने काम कुछ नहीं किया भैया, रॉबर्ट के साथ राम सिंह सेकंड को छः महीने तक जो कैद था उसको निकाल के लाया और उसी में इन्होंने जी सी आई यानी ग्रेट कमांडर ऑफ इंडिया का खिताब दे दिया। अब मैं तो कहता हूँ ये अंग्रेज़ों का भैया, ये अंग्रेज़ पता नहीं क्या करके गए हैं यहाँ इंडिया में।
वैसे अंग्रेजों ने, मैं बता दूं, जो विभाग थे वो बहुत अच्छे बनाए, यहाँ पे बहुत अच्छा वैसे कार्य भी करके गए। वैसे अभी हम क्रांति पढ़ रहे हैं, बाकी बहुत सारी बातें हैं आपसे करने के लिए, कभी मैं आपसे लाइव भी जुड़ूंगा। बहुत मन होता है कभी आपसे जुड़े, कभी आपसे चर्चा करें। आप, मैं ये नहीं कहता कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, कुछ नहीं होता इन चीज़ों से। मैं आपको बता दूं, ये आप ये मत सोचना कि मैं यूट्यूब से कुछ इनकम कर रहा हूँ, मेरी कोई इनकम नहीं है, ज़ीरो। मैं यूट्यूब से कभी इनकम नहीं करना चाहता। मेरा इतना ही है, मैं लोगों से जुड़ा रहूँ, मेरा मन का जो भाव है वो लोगों तक पहुँचे और आपका जो भाव है मेरे तक पहुँचे, आपकी भावनाओं को समझो, आप मेरी भावनाओं को समझें, बस मैं इतना ही चाहता हूँ। मेरे मित्रों, आपको बता दूं, मैं 1857 की क्रांति का जब वीडियो बनाने से पहले मैं सोच रहा था कई विद्यार्थी कमेंट करेंगे कि ये तो हमारे पास है। मैं आपको बता दूं सबके पास है, मैं जानता हूं इस चीज़ को, पर मैं फिर भी मन को रोक नहीं पाया और ये वीडियो बना लाया। इस वीडियो को जितना हो सके, मैं ये नहीं कहता कि शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, इन चीज़ों से मुझे भी कुछ नहीं होने वाला। हाँ, आपकी जो, हाँ ये चीज़ है, कभी मैं देखता हूँ लाइक ज़्यादा आते हैं तो मोटिव होते हैं ज़रूर इन चीज़ों से कि यार विद्यार्थी लाइक कर रहे हैं, विद्यार्थी शेयर कर रहे हैं, विद्यार्थी सब्सक्राइब कर रहे हैं, खुशी होती है उस समय। विद्यार्थी कौन, हम भी विद्यार्थी हैं, आप भी विद्यार्थी हो, सभी विद्यार्थी हैं। इस कारवां को बहुत आगे तक ले जाना है, रुकना नहीं है, आगे बढ़ना है। कोटा के राजा राम सिंह सेकंड के सम्मान में दी जाने वाली तोपों की सलामी संख्या 17 से उठाकर 13 कर दी गई। ग्रेट कमांडर इंडिया मैंने आपको पढ़ा दिया, याद होना चाहिए सारी चीज़ें। ये तो मैं रिवीजन करवा रहा हूँ। कोटा के महाराजा राम सिंह सेकंड ने अपने जनानी डोडो की, जनानी डोडी मतलब कि कौन, महिलाओं की रक्षा करने हेतु मेवाड़ के महाराणा, अब इससे महिलाओं की रक्षा भी नहीं हो रही, ये तो भैया गया काम से। कोटा के महाराजा राम सिंह सेकंड ने अपनी जनानी डोडो की रक्षा हेतु मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह को पत्र लिख दिया था। कोटा विद्रोह की विशेषताएं देखो, कोटा के अंदर बहुत ही मतलब व्यवस्थित क्रांति हुई थी। देखना, कोटा में सर्वाधिक भीषण विद्रोह हुआ, खूनी खेल कहाँ हुआ, कोटा में हुआ, ठीक है। सुनियोजित विद्रोह कहाँ हुआ, यानी कि व्यवस्थित क्रांति कहाँ हुई, कोटा में। सर्वाधिक लंबे समय का छह महीने का विद्रोह राजस्थान में हुआ, अंतिम विद्रोह कोटा। समांतर सरकार का गठन कहाँ हुआ, कोटा में। सर्वाधिक व्यवस्थित क्रांति कहाँ, कोटा में। ये तो याद ही कर लेना, स्क्रीनशॉट मत लो आप, मैं आपको पीडीएफ दूंगा यार, स्क्रीनशॉट लेने की कहाँ जरूरत है। राजस्थान की एकमात्र रियासत जहाँ क्रांति प्रारंभ करने वाले और क्रांति का दमन करने वाले दो दोनों धौलपुर। देखो, राजस्थान में एकमात्र ऐसी रियासत जहाँ क्रांति को प्रारंभ करने वाले और क्रांति का क्या करने वाले, दमन करने वाले, यानी क्रांति को रोकने वाले भी बाहरी थे। देखो, क्रांति को प्रारंभ करने वाले धौलपुर में ग्वालियर के थे और दमन करने वाले पटियाला के थे। ध्यान रख लोगे, ग्वालियर और पटियाला। तो ये धौलपुर क्रांति के अंतिम शहीद है तात्या टोपे। क्रांति के प्रथम शहीद कौन है, मैंने बताया था ना, अमरचंद भाटिया। भूलो मत मेरे मित्रों, भूल जाओगे तो काम कैसे चलेगा। क्रांति से संबंधित कुछ पुस्तकें हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। A role of Rajasthan in अठारह सौ सत्तावन Nathuram Khadgawat, Rajputana mutinies in Rajputana, mutinies in Rajputana Pritchard की है। शेखावटी रेजिमेंट का मुख्यालय केंद्र है झुंझुनू। चिड़ावा का गांधी है प्यारेलाल गुप्ता। चिड़ावा का गांधी कौन? प्यारेलाल गुप्ता। राजस्थान अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी उसके कुछ प्रमुख व्यक्तित्व आपको बता देता हूँ। जैसे हम अमरचंद भाटिया देख रहे थे कि राजस्थान का प्रथम शहीद था। अमरचंद भाटिया मूलतः बीकानेर के निवासी थे, ग्वालियर में मुनीम का कार्य करते थे। क्रांति के समय भाटिया ने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे की, जो तात्या टोपे कौन, अंतिम शहीद, और इनकी आर्थिक सहायता इन्होंने की थी। उपनाम है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का भामाशाह, राजस्थान का प्रथम शहीद, राजस्थान का मंगल पांडे। ठीक है, ये चीज़ें ध्यान रखना। फांसी इन्हें दी थी बाईस जून अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर के सराफा बाजार में इन्हें फांसी दे दी गई। किसे? अमरचंद भाटिया को दे दी गई थी, ये ध्यान रख लेना आप। ठीक है, अब देखना तात्या टोपे के बारे में भी हम देख लेते हैं जो अंतिम शहीद था। मूल नाम रामचंद्र पांडुरंग, जन्म स्थान येवला महाराष्ट्र, कार्य क्षेत्र ग्वालियर। इन्होंने नाना साहिब व लक्ष्मीबाई की क्रांति के समय सहायता की। क्रांति के समय राजस्थान में दो बार प्रवेश किया। प्रथम बार भीलवाड़ा से प्रवेश किया। देखो सॉरी एक मिनट मित्रों, ये आज ही काफ़ी दिनों से वीडियो बना रहे हैं उससे थोड़ा देखो। तात्या टोपे राजस्थान में दो बार आया। पहली बार कहाँ? भीलवाड़ा से, दूसरी बार बांसवाड़ा। भीलवाड़ा में जब आया तो आठ अगस्त अठारह सौ सत्तावन को आया और कुआड़ा के युद्ध में होम्स नामक अंग्रेज अधिकारी की सेना में फिर पहले आया, जब पराजित हो गया कोई बात नहीं चलता। दूसरी बार बांसवाड़ा मार्ग से आया नौ अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। तात्या ने यहाँ के शासक लक्ष्मण सिंह को पराजित कर बांसवाड़ा पर अधिकार किया। कुछ समय तक बांसवाड़ा का शासन संचालन भी इन्होंने कर लिया। ऐसी रियासत जहाँ तोतिया, सॉरी मैं गलत शब्द बोल गया, बहुत ही अच्छे आदमी है, सॉरी एकदम से निकल गया। ऐसी रियासत जहाँ तात्या तात्या साहब नहीं गए वो थी जैसलमेर, जैसलमेर थी। ठीक है, नरवर के मानसिंह नरूका के विश्वासघात के कारण तात्या टोपे को गिरफ्तार हो जाए और 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को सीरी में तात्या को फांसी दे दी गई थी सिपरा नदी के किनारे। सूर्यमल मिश्रण की बात कर लेते हैं। सूर्यमल मिश्रण राजस्थान के राज्य कवि, उपाधि इनकी वीर रसावतार, बूंदी के शासक राम सिंह के दरबार, ये एग्जाम में अभी पूछा गया था इसमें वनपाल में, हाँ वनपाल हुआ था ना, वनपाल में पूछा था कि ये जो बूंदी के शासक है राम सिंह के दरबारी कवि तो है ही, ये सूर्यमल मिश्र है ना, बूंदी के शासक राम सिंह के दरबारी कवि थे, इतना ध्यान रख लेना। सूर्यमल मिश्र प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने सर्वप्रथम क्रांति की घटनाओं को देखा, वह अपनी रचना वीर सतसई में लिखा। अन्य रचना इनकी वंश भास्कर है। आगे चलते हैं, एक पेज और रहा है मेरे मित्रों, घबराना नहीं है। प्रमुख शासक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सरदार सिंह और राम सिंह के बारे में पढ़ते हैं। सरदार सिंह कहाँ का था बताओ बताओ बताओ, सरदार सिंह कहाँ कहाँ का था? सरदार सिंह बीकानेर का था, ध्यान रखना। सरदार सिंह इन्होंने राजपूताने से बाहर जाकर भी अंग्रेजों की सहायता की, इन्हें इकतालीस गांव भेंट कर दिए। देखो अंग्रेज को कि फायदा करते हैं गांव आगे ना, यही चीज़ है भाई, भाई फायदा तो करोगे तो कुछ तो मिलेगा, इसलिए तो ये राज ये राजा लोग फायदा करते थे। राम सिंह सेकंड जयपुर एकमात्र ऐसी रियासत थी जिसके राजा व प्रजा दोनों ने अंग्रेजों का साथ दिया। अंग्रेजों ने इन्हें सितार हिंद की उपाधि दी। सितार हिंद की उपाधि क्यों दी समझ गए ना, राजा प्रजा, इन्होंने राजा ने प्रजा को मना लिया होगा, भाई अंग्रेजों का साथ दे दो अपना भी कुछ फायदा हो जाएगा। तो यहाँ पर फायदे के चक्कर में सितारे हिंद की उपाधि मिल गई, वे कोटपुतली जागीर मिल गई। तात्या फांसी का विरोध मेवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट सावर्स ने किया। देखो ये पर्सन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे इस, इसमें नहीं लिखा हुआ, पर मैं आपको बता दूँ। देखो वैसे तो अठारह सौ सत्तावन क्रांति के बारे में सब कुछ लिखा हुआ, एक लाइन नहीं लिखी हुई, मैं बता दूँ। तात्या की फांसी का विरोध किया मेवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट सावर्स ने। सावर्स ने क्या बोला कि आने वाली पीढ़ियाँ पूछेगी कि तात्या को फांसी किस आधार पर दी गई। मैं तो कहता हूँ अंग्रेजों में भी कोई कोई ना अच्छे आदमी तो हुए ही थे, पर ये क्या करे, बड़े अधिकारी के सामने चलती नहीं थी ना। क्रांति के परिणाम क्या हुए? भारत से ईस्ट इंडिया कंपनी की सत्ता समाप्त हो गई और ब्रिटेन क्राउन संसद, ब्रिटेन क्राउन संसद की सत्ता प्रारंभ हो गई। गवर्नर जनरल का पदनाम बनाकर क्या कर दिया, वायसराय, और प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग को बना दिया, यानी कि जो पहले था वही बना दिया। अब देखना वीर सावरकर, वीर सावरकर के बारे में, इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का रचना the first war of Indian independence अठारह सौ सत्तावन। ये पुस्तक Pickwick papers Scottish papers के नाम से भारत आई। आर सी मजूमदार कहता है कि मत सिपाही विद्रोह, सिपाही विद्रोह कहता है, ग्रंथ the sepoy mutiny and revolt of अठारह सौ सत्तावन। ये तो नॉर्मल सी चीज़ें हैं, इनका स्क्रीनशॉट ले लेना आप, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इतनी बड़े बड़े एग्जाम में पूछी जाती है। वैसे ये foodsafetyofficer में तो ये भैया आती है। ये यहाँ से पीडीएफ सारी खत्म हो चुकी है। आपको बता दूं, आंखों देखा हाल का वर्णन विष्णु भट्ट गोडसे ने अपनी पुस्तक मांझा प्रवास में किया। भारत के प्रथम व्यक्ति जिन पर अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट में मुकदमा चला था वो थे वीर सावरकर। ठीक है मित्रों, यदि ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब आप बोल रहे हो कि पहले तो आपने बोला सब्सक्राइब नहीं करना, लाइक नहीं, लाइक नहीं करना, ये नहीं करना, वो नहीं करना। मैं आपको बता दूं, ये तो हर यूट्यूबर की एक कहानी होती है जिसके अंत में, जिसके फर्स्ट में ये बोलना पड़ता है ताकि वीडियो एक आपको अच्छे से पसंद आए। ठीक है, और मैं बता दूं आपको किस प्रकार के कौन से सब्जेक्ट के वीडियो चाहिए वो भी आप कमेंट करके जल्दी बताओ, क्योंकि मैं जो यहाँ से यूट्यूब से हैं, आज ये वीडियो क्या हुआ कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, मैंने सोचा आज कुछ ना कुछ क्रांति कर देते हैं, अलग सी क्रांति कर दी। ये वीडियो कैसा लगा वैसे तो कमेंट करके बताना ही है आपको, पर और किस सब्जेक्ट पे, किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए उसके लिए मेरे को कमेंट करना, ठीक है।